So hey guys, here I am back again with a brand new video. तो फाइनली यार मैंने अपना यहाँ पर Wolverine का ये होम स्क्रीन सेटअप भी रेडी कर लिया है। एंड यार इस सेटअप को मैंने Minimalistic बनाने की कोशिश की है, क्योंकि यार मेरे पास में Minimalistic सेटअप्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स रहते हैं, बट यार मैं कुछ स्पेशल Minimal सा नहीं कर पाता, तो मैंने इस सेटअप को कोशिश की है थोड़ा सा Minimalistic रखने की एंड काफ़ी ज़्यादा इसको कूल बनाने की। बात करूँ इस कैरेक्टर की तो शायद ही कोई ऐसा बंदा होगा भाई जिसको Wolverine ना पसंद हो। फिलहाल काफ़ी ज़्यादा ये सेटअप इंटरेस्टिंग होने वाला है एंड इस सेटअप के अंदर आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग सी बूट एनिमेशन भी देखने के लिए मिल जाएगी, जिसको मैंने इस वीडियो का एंड में पूरा दिखाया है, ठीक है। तो वो भी आप जरूर देख कर जाना। फिलहाल यहाँ पर जो भी लोग मेरे चैनल पर देखो पहली बार आए ना, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि यार आप लोगों के सपोर्ट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। अगर आप चाहते हो मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग से सेटअप वीडियो बनाता रहूँ तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना एंड यार जाने से पहले इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना, ठीक है। तो चलो बात कर लेते हैं कि इस सेटअप को करना कैसे है। सबसे पहले तो अपना होम स्क्रीन पर से आप लोगों को सब कुछ क्लियर कर लेना है, ठीक है। एंड ये क्लॉक विजिट की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मैं के डब्ल्यू जी टी यूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि यार उसके बिना ये सेटअप पॉसिबल ही नहीं था। उसके बाद मैं यहाँ पर देखो करना क्या है कि मोस्टली मैं सेटअप में अपना आइकन साइज़ जो है वो छोटा कर लेता हूँ, बट इस बार आपको अपना आइकन साइज़ फुल्ली रखना है, ठीक है। उसको फुल बड़ा कर देना है, क्योंकि जो आइकन्स हैं हमारे वो काफ़ी टाइनी आइकन्स हैं। एंड अपना डार्क मोड भाई यहाँ से एनेबल कर लेना, ठीक है। ये कुछ काम करने के बाद में सबसे पहले मैं आपको वॉलपेपर्स दिखा देता हूँ जो मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो यहाँ पर ये वाला वॉलपेपर है यार, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वॉलपेपर लगा एंड ऐसे बहुत कम वॉलपेपर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, बट यार इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट आपको देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको होम स्क्रीन के लिए यूज़ करूँगा एंड ये वाला वॉलपेपर को मैं यूज़ करूँगा इसकी लॉक स्क्रीन के लिए। तो यार ये भी काफ़ी ज़्यादा Minimal सा वॉलपेपर है एंड काफ़ी किलर लग रहा है, ठीक है। तो इन दोनों वॉलपेपर्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दी, इनको डाउनलोड कर लेना। अब ये थीम्स हैं, इनको आप नोट कर लेना, जिसमें से पहली थीम होने वाली है अपनी शिन्ने लाइन you I. Actually ये शाइन लाइन you आई हो सकता था, बट पता नहीं क्यों नाम यहाँ पर बिल्कुल बिगाड़ दिया है, ठीक है। इसको कैसा यूज़ करना है, देखो अपने सिस्टम पर एक टिक लगाकर इस वाली थीम को अप्लाई कर देना। सेकंड थीम आ जाएगी अपनी समर नाइट। तो जब आप ये सर्च करोगे तो हो सकता है आपके सामने काफ़ी सारी थीम्स आएँ, बट इस थीम को आपको डाउनलोड कर लेना, इसकी लॉक स्क्रीन ध्यान से देख लेना, ठीक है। इसके आइकन्स आपको अप्लाई करने हैं एंड इसके बाद में लास्ट वाली थीम आ जाएगी, एक और अजीब सा नाम लाइलस गोल्डन एज या जो भी इसको पढ़ेंगे आप इसको सर्च कर लेना, ठीक है। तो डाउनलोड कर लेना, इसकी लॉक स्क्रीन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो इसको लॉक स्क्रीन पर टिक लगा देना, बाकी सारे टिक हटाकर इसको अप्लाई कर देना, ठीक है। तो इतना कर देने के बाद में कुछ इस टाइप से आपका लुक निकल कर आ जाएगा, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। सिस्टम भी यार काफ़ी कूल है, इसका मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, बट अभी यहाँ पर अपना हम वॉलपेपर को ऐड कर लेते हैं। अब देखो वॉलपेपर्स आपको कैसे अप्लाई करने हैं, थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना है वॉलपेपर को अपना ऊपर की साइड में, ठीक है। तो इस टाइप से उसको शिफ्ट कर देना, नीचे अपनी विजिट की जगह छोड़ देनी है आप लोगों ने एंड कुछ इस टाइप से अपना लुक निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो अब बात कर लेते हैं देखो विजिट्स की। विजिट्स के लिए आपको देखो चले जाना है अपने प्ले स्टोर में एंड वहाँ से आपको डाउनलोड करना है सबसे पहले तो K W G T custom widget maker, जो कि बिल्कुल फ्री आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एंड एक बार इसे आपको डाउनलोड करोगे ना, बार बार आपके ये काम आएगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सी विजिट आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। एंड आपको एक पैक भी डाउनलोड करना है जिसका नाम है H U K K W G T. तो इसके अंदर काफ़ी अच्छी अच्छी विजिट्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। ये दोनों चीज़ें डाउनलोड करके रख लेना, ठीक है।
अब आपको करना क्या है कि अपने विजिट सेक्शन में चले जाना एंड वहाँ पर स्क्रॉल डाउन करोगे सबसे नीचे आपको के डब्ल्यू जी टी का साइज़ वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जो साइज़ मैं ले रहा हूँ गाइज़ वो है फोर बाई टू का साइज़। अब यहाँ पर लोगों को एक प्रॉब्लम आती है, वो कहते हैं कि यार ये लोडिंग नहीं जा रही, यहाँ पर सिर्फ लोडिंग दिखा रहा है और कुछ नहीं हो रहा। तो उन लोगों को करना क्या है कि अपनी के डब्ल्यू जी टी ये जो ऐप है ना, इसको एक बार ओपन कर लेना, ठीक है। एक बार आप ओपन कर लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। सिंपल यहाँ पर टैप कर देना एंड अपना एंटर कर जाना। अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा इंस्टॉल पैक्स, यानी जो पैक आपने इंस्टॉल किए होंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो अपना जो पैक है गाइस एच यू के के डब्ल्यू जी टी, उस पर टैप कर देना। अब यहाँ पर आपके सामने ऑलमोस्ट टू हंड्रेड के आसपास विजिट्स आएंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है ढूंढना, बट स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको विजिट मिल जाएगी। एंड ये वाली विजिट है जिसको जो हमें चाहिए एक्चुअली, तो मैं आपको सही से दिखा देता हूँ। तो इसका ध्यान रखना, ठीक है। बीच में एक्स है इस टाइप से, तो इस वाली विजिट को आपको ले लेना है। अब इसको कस्टमाइज़ करेंगे। कस्टमाइज़ करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, लोग पता नहीं क्यों नहीं कर पाते या फिर लोगों को पता नहीं हल्का सा आता है या मुश्किल लगती है, ठीक है। फिलहाल आपको अपना लेयर का ऑप्शन यहाँ पर ईजिली मिल जाएगा, तो उसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर आइटम्स के ऑप्शन है, आप देख सकते हो सारी चीज़ें आपकी अलग-अलग करके यहाँ पर आ जाएंगी, टाइम डेट वगैरह जो भी है। तो आपको वन बाय वन करके सबको हल्का सा नीचे की साइड में शिफ्ट कर देना है इस टाइप से, ठीक है। जैसे कि जून में मैंने टैप किया तो मैं जून को अपना मूव कर सकता हूँ पोजीशन में आकर, ठीक है। तो ऐसा ही करके अपना जो डेट है जून के नीचे, अपने मंथ के नीचे, इसको भी पोजीशन में आकर इस टाइप से मैं नीचे की साइड में शिफ्ट कर दूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अपना शिफ्ट कर देना एक्स को छोड़ के। अब एक्स पर टैप करना, एक्स का सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसका साइज़ बड़ा करना है, ठीक है। ये साइज़ आपके सामने आ जाएगा एंड थोड़ा सा इसको बड़ा करना। उसके बाद साइड में आप देख सकते हो पोजीशन लिखा हुआ है, ठीक है। पोजीशन में आकर इसको भी हल्का सा नीचे कर देना सेंटर में इस टाइप से, ठीक है। अब इतना कर देने के बाद में गाइस देखो बारी आ जाती है अपने पेंट की। तो पेंट का ऑप्शन भी आपको वहीं देखने के लिए मिल जाएगा। तो अपना एक्स का जो पेंट है उसको मैं ग्रीन कलर ले रहा हूँ, ठीक है। अब यार, यार ग्रीन ये वाला कलर क्यों पिक किया मैंने मुझे नहीं पता, बट हाँ काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा था एंड मेरे पास में थीम भी थी इस टाइप की, तो इस वजह से मैंने ये वाला कलर पिक किया इस सेटअप के लिए एंड ये काफ़ी कूल भी लग रहा है, ठीक है। तो अब टाइम में भी मैं अपना कलर चेंज कर दूंगा। देखो कलर कॉम्बिनेशन आप मतलब कलर चॉइस आपकी पूरी तरह से अपनी है, ठीक है। जो भी आप कलर लेना चाहो, रेड हो गया, ब्लू हो गया, जो भी लेना चाहो वो आप ले सकते हो, कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक है। फिलहाल ग्रीन कलर मैंने लिया है एंड यार ये देखो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है इस HOME SCREEN पर एंड HOME SCREEN अपनी ऑलमोस्ट रेडी हो गई है। बात करूँ उसके सिस्टम की, तो सिस्टम भी भाई देख सकते हो यार इस ग्रीन के साथ में जो ब्लैक कलर है ना काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहा है एंड फुल्ली डार्क सिस्टम आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपका डायलर वगैरह भी चेंज हो जाएगा अगर एम आई का है तो, बाकी गूगल का तो होता ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर सेटिंग में आप देख सकते हो तो फुल्ली आपको डार्क लुक देखने के लिए मिल जाएगा इस ग्रीन कलर के साथ में। एंड ये जो गूगल की विजिट है इसको भी मैंने कलर चेंज कर दिया। ये कैसे किया मैंने पिछले वाले सेटअप वीडियो में शायद बताया था। अब बात कर लेते हैं गाइस इसकी लॉक स्क्रीन की। सबसे पहले तो मैं आपको लॉक स्क्रीन दिखा देता हूँ किस टाइप से देखने के लिए मिल जाएगी, फिर मैं आपको बताऊंगा इसको चेंज करना कैसा है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा Minimalistic सी विजिट आपको देखने के लिए मिल जाएगी, जहाँ पर एक म्यूजिक प्लेयर भी दिया गया है, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथ सा एक ये ब्लरी इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएगा। एंड यार ये जो कि मेरा फेवरेट है, ठीक है, ब्लरी इफेक्ट, तो ये अच्छा खासा चेंजेस आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएंगे।
ठीक है। अब यार बात करूँ, देखो कोई भी आप अपना थीम स्टोर से थीम डाउनलोड करते हो ना एंड उसको लॉक स्क्रीन पर अप्लाई करते हो तो आप उसका वॉलपेपर चेंज नहीं कर सकते। बट उसके बाद भी मैंने यहाँ पर वॉलपेपर को चेंज कर लिया है। अभी मैंने किया कैसे, अभी अभी आपके सामने देखो एक ये वीडियो आई है यहाँ पर, उसकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दी है। तो यार उस वीडियो को आपको पूरा देख लेना है, क्योंकि मैंने उसमें प्रॉपर आपको वे बताया है कि आप कैसे अपना लॉक स्क्रीन पर वॉलपेपर चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो उस वीडियो को जाकर देख लेना एंड अपनी लॉक स्क्रीन भी एडिट कर लेना एंड यार फुल्ली आपका डिवाइस कस्टमाइज हो जाएगा, ठीक है। मुश्किल से दस पंद्रह मिनट लगेंगे एंड आपका डिवाइस फुल्ली कस्टमाइज हो जाएगा। अब बात करूँ इसके बूट एनिमेशन की, तो ये रही आप लोगों के सामने बूट एनिमेशन, जो कि आप देख सकते हो यार काफ़ी कलरफुल बूट एनिमेशन को ऐड किया गया है, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है, ठीक है। फिलहाल आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी तो जल्दी से यार चैनल को Subscribe कर दो एंड हो सके तो मुझे instagram पर भी फॉलो जरूर कर लेना, ठीक है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.